5 जुलाई को चंद्र ग्रहण लगने वाला है। इससे पहले 5 जून को लगा था, वहीं 21 जून को सूर्य ग्रहण लगा था। अब फिर से 5 जुलाई को चंद्र ग्रहण लगने जा रहा है। आपको बता दें 30 दिन के अंदर ये तीसरा ग्रहण है, वहीं ये साल का चौथा ग्रहण है। इस ग्रहण के बारे में ज्योतिषियों का मानना है कि एक महीने में आना अशुभ रहता है। वहीं इस साल छह ग्रहण हैं, जिसमें से तीन ग्रहण लग चुके हैं। ग्रहण का प्रभाव हर राशि पर पड़ता है। इस बार भी असर राशियों पर पड़ने वाला है। तो आपको बताते हैं ग्रहण के बारे में। लगने वाले चंद्र ग्रहण का सूतक काल मान्य नहीं होगा, लेकिन ज्योतिषियों का मानना है कि सूतक काल को शुभ समय नहीं माना जाता। इस काल के चलते किसी भी प्रकार का धार्मिक कार्य नहीं किया जाता। ये जो ग्रहण लग रहा है उसे उपछाया ग्रहण कहा जाता है। इस तरह के ग्रहण में सूतक काल मान नहीं होता। चंद्र ग्रहण का प्रभाव धनु राशि पर लग रहा है। इस राशि पर सबसे ज्यादा प्रभाव देखने को मिलेगा। इन लोगों को सावधान रहने की जरूरत है। पंचांग के अनुसार इस दिन सूर्य मिथुन राशि में होंगे और पूर्णिमा तिथि होगी। इस चंद्र ग्रहण को भारत, दक्षिण एशिया के कुछ स्थान, अमेरिका, यूरोप और ऑस्ट्रेलिया में देखा जा सकेगा। ये ग्रहण दो घंटा तिरालीस मिनट और चौबीस सेकंड का होगा। 5 जुलाई को सुबह आठ बजकर अड़तीस मिनट से आरंभ होगा। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.